हाय गाइस, आगे तीज का फेस्टिवल आने वाला है, तो इस बार की हमारी रेसिपी हमने उसी को ध्यान में रखकर सिलेक्ट की है। तो आप समझ ही गए होंगे हम क्या बनाने वाले हैं। आज हम बनाएंगे सूजी के मालपुए। वैसे मालपुए तो आटे के, मैदे के, सूजी के हर तरह के बनाए जा सकते हैं, पर आज हम सूजी के मालपुए बनाने जा रहे हैं। आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखें, क्योंकि एंड में मैं आपको बहुत ही कम ऑयल में पकाए हुए मालपुए भी दिखाऊंगी। ये जो आप देख रहे हैं बिना वर्क के, ये हमने बिल्कुल ही लेस ऑयल से पैन को ग्रीस करके बनाए हैं। और जो दूसरी साइड जो वर्क वाले हैं ये हमने deep fry किए हैं, जैसे कि नॉर्मली बनाए जाते हैं, क्योंकि कुछ लोग इतना ऑयल एंड घी नहीं खा सकते। सूजी के मालपुए बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी सूजी ली है जो फाइन है, और अगर ना हो तो आप इसे मिक्सर में चलाकर पीस लें। इसका फाइन होना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो मालपुए ठीक से नहीं बनेंगे। तो लीजिए, हम ये ग्राइंडर में इसे पीस रहे हैं। ये बिल्कुल फाइन पेस्ट कर लिया है हमने। ये एक कटोरी सूजी है। अब हम इसमें मिलाएंगे आधी कटोरी के लगभग ये चीनी का पाउडर। अगर आपके पास चीनी है दाने वाली तो आप उसे मिक्सर में पाउडर बना लें, तभी इसे मिलाएं। इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। मालपुए का बैटर बनाने के लिए ये हमने दो इलायची, जिसको हमने पीस लिया है, ये मिला देंगे। एंड साथ में एक छोटी चम्मच ये सौंफ लिया है, इसे दरदरा पीस लेंगे। इन दोनों को हम मालपुए के बैटर में मिला लेंगे। एंड ये देखिए, इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें ये दो चम्मच के लगभग हमारे पास दूध की मलाई है, जो ताज़े दूध से उबालने के बाद आप निकाल कर रखते हैं। अगर वो हो तो आप मिला लें, और अगर नहीं है तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके बिना भी ये बहुत अच्छे बनेंगे। लीजिए, हम इसे फेंट रहे हैं। अब इसी में मैंने ये एक कटोरी गरम दूध लिया है। ना तो ये ठंडा है और ना ही ये उबलता हुआ है, तो ये मीडियम टेम्परेचर पर होना चाहिए। गर्म होने से सूजी आसानी से फूल जाती है और हमें रखने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं ले, लेना पड़ता। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। मालपुए के बैटर में दूध धीरे धीरे डालें और साथ के साथ चम्मच चलाते रहें। अगर हम एक साथ डाल देंगे तो इसकी कंसिस्टेंसी ठीक नहीं रहेगी। धीरे धीरे डालने से एक तो लम्स नहीं बनेंगे एंड सेकंड हमारा बैटर थिक या पतला नहीं होगा। अब एक स्पेशल टिप आप सबके लिए, अगर आप सूजी के मालपुए बनाने जा रहे हैं तो हमेशा इसका बैटर आप मिक्सर ग्राइंडर में ही बना लें, उससे ये बहुत जल्दी बनेंगे और बहुत अच्छे बनेंगे। एक तो हाथों से फेंटने पर ये अच्छे से फेंट नहीं पाते हम, एंड इसमें गुठली भी रह जाती है, एंड वैसे भी हम सूजी इतनी देर रख नहीं पाएंगे, इसलिए हमें मिक्सर ग्राइंडर में ही बना लेना चाहिए। अब ये हमने पंद्रह मिनट के लिए इसके बैटर को रखा है। अब हम शुगर सिरप को रेडी कर रहे हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी पानी लिया है एंड एक कटोरी ही चीनी ली है। इसे पैन में डालकर हम चलाएंगे एंड फ्लेम को मीडियम रखेंगे। इसमें अच्छे से उबाल आ रहा है एंड इसकी जो सिरप है वो हमें बिल्कुल गुलाब जामुन वाली ही बनानी है, यानी कि इसमें वन स्ट्रिंग कंसिस्टेंसी की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें एक या दो तार वगैरह नहीं बनाने, हमें सिर्फ चिपचिपापन देना है इसे कि ऑयल की तरह लगे एंड उंगली में रखने पर इसे चिपकना चाहिए इस तरह से। ये अब हमारा रेडी होने वाला है। इसे रेडी होने में पाँच मिनट के करीब लगेगा। अब ये हम एक पैन में ऑयल डाल रहे हैं। वैसे तो मालपुए घी में बनाए जाते हैं और अच्छे भी लगते हैं, लेकिन ये आपकी अपनी पसंद पर है। मैं इसमें रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं रिफाइंड, सिर्फ एक सरसों का तेल का यूज़ मत कीजिएगा। ये देखिए हमारा बैटर रेडी है। मैंने इसे ग्राइंडर में चला लिया है और देखिए कैसा फ्लोइंग है ये, इसकी तार टूट नहीं रही। जब पुए बनाने के लिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है और इसमें हमने डेढ़ कटोरी दूध का यूज़ किया है। एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर मिलाने जा रहे हैं। ये बनाने से एक, एक मिनट पहले ही हम डालेंगे। और ये देखिए ये मालपुए हम रेडी कर रहे हैं, लेकिन स्पेस जितनी हो आप उतने ही डालें। अगर हम ज़्यादा डाल देंगे तो ये देखिए ये गोल नहीं रहा। हमारा बैटर बिल्कुल ठीक बना है। आप देख सकते हैं जो मालपुए हैं वो बिल्कुल राउंड शेप में है एंड इधर उधर बैटर फैला नहीं है। इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाया जाता है एंड स्टार्टिंग में इसे हाई फ्लेम रखते हैं। सबसे पहले एक बूंद गिराकर देख लें, अगर वो तैरकर ऊपर आती है तभी अपना मालपुए का बैटर इसमें फैलाएं। अब ये देखिए हम इसको ऑयल को, सारे ऑयल को निचोड़ देंगे ताकि हमारी जो हेल्थ है वो इफेक्टेड ना हो। अच्छे से ऑयल को निकाल दें।
एंड अब इसको हम सिरप में डाल देंगे। मैं दूसरा भी निकाल रही हूँ और ये देखिए हमने इसे सिरप में भिगो दिया है। दो तीन मिनट सिरप में रखकर हम निकाल सकते हैं इन्हें। अब ये नया बैटर मैं डाल रही हूँ। इसी तरह से एक ही एक ही साथ डालें। अगर आप करछी को थोड़ा डाल के हट जाएंगे फिर डालेंगे तो ये malpua अच्छा नहीं बनेगा। एंड नीचे से देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे पलट लेंगे। इस तरह से आप एक साथ दो तीन भी डाल सकते हैं ऐसे। अब हम ये पलट रहे हैं। आप अपनी पसंद से इसका कलर कर सकते हैं, ये डार्क भी कर सकते हैं और अगर आप थोड़ा लाइट कलर पसंद करते हैं तो ये देखिए ये लाइट भी है। कुछ लोग इसमें कुरकुरापन पसंद करते हैं। एंड हमारे मालपुए देखिए फूले भी नहीं हैं। इन्हें फूलना नहीं चाहिए क्योंकि ये पूड़ी नहीं है, ये malpua है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। हमने जो बेकिंग पाउडर डाला है वो इस वजह से डाला है, उसके डालने से इसके अंदर बहुत अच्छी जाली बनती है जो खाने में अच्छी लगती है। उसमें सिरप हो जाता है और बिल्कुल गुलाब जामुन की तरह ही अंदर का टेस्ट हमें आता है। अगर आप ये बेकिंग पाउडर नहीं डालेंगे तब भी मालपुए में ज़्यादा इफेक्ट नहीं आएगा, बस वो नरम नहीं बनेंगे। इस तरह से हम सभी मालपुए निकालकर अपने सिरप में डालते जाएंगे। मैंने इन्हें निकाल लिया है और देखिए इनका कलर मैंने सफ़ेद ही रखा है क्योंकि अपनी अपनी पसंद पर होता है। आप डार्क ब्राउन भी कर सकते हैं और ऐसे भी रख सकते हैं। अब मैंने फिर से बैटर को फैला लिया है। बैटर उतना ही डालें जितना ऑयल में अलग अलग जगह से फैले नहीं। अगर आप ज़्यादा बैटर एक साथ डाल देंगे तो जो उसका राउंड शेप है वो बिगड़ जाएगी। तो छोटे छोटे ही मालपुए डालें। एंड एक बात और, आप एक ही बार में कड़छी में जितना बैटर लेना हो ले लें। अगर एक पूड़ी को बनाते वक्त आप बार बार लेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा। हमें एक साथ ही बैटर को फैलाना है। आप देख सकते हैं जगह कम होने की वजह से ये फोल्ड हो गया है, पर कोई बात नहीं, हमने इसे ठीक कर लिया है। अब ये तैयार है और हम इसे ऑयल को पूरी तरह से निकाल लेंगे अच्छे से एंड चाशनी में डाल लेंगे। दो तीन मिनट बाद हम चाशनी से इसे निकाल सकते हैं। ये खाने के लिए रेडी हो जाता है। आप देखेंगे खाने में इसका टेस्ट बिल्कुल गुलाब जामुन के जैसा आता है। ये अंदर से बहुत नरम नरम बने हैं एंड पूरी चाशनी को सोख रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। एक कटोरी में ये दस मालपुए के लगभग तैयार हो गए हैं। मैंने इसे भी निकाल लिया है।
ये देखिए, मैंने ऑयल इतने अच्छे से निकाला है कि इसमें हमारी करछी के निशान आ गए हैं। अब इसे सिरप में हम भिगो देंगे एंड दो तीन मिनट बाद ही निकाल लेंगे। आप भी इन्हें बनाकर देखिए, ये बहुत अच्छे बने हैं। ये देखिए, ये रेडी हो चुके हैं और डालते ही ये पूरे सिरप को पी लेते हैं। अभी मेरे पास काफ़ी बैटर बचा है और उसे मैं ये दूसरे स्टाइल में बनाने जा रही हूँ, क्योंकि मालपुए में घी बहुत ज़्यादा लगता है और हर व्यक्ति इतना घी ऑयल खाना नहीं चाहता। अब मैं पैन में सिर्फ ग्रीस करके ऑयल को उसमें ये मालपुए का बैटर डाल रही हूँ और इसे मैं चीले के जैसे फैलाकर बना रही हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसमें हमने घी यूज़ नहीं किया, हम इसे ढककर पका रहे हैं और ये ऊपर से पक गया है। अब हम दो तीन ड्रॉप डालकर ऑयल की इसे पकाएंगे ऊपर से भी, फिर ये पलट देंगे। आप इस तरह से भी मालपुए को बना सकते हैं। उसमें वो थोड़े ज़्यादा नरम बनेंगे, ये उतने नरम नहीं रहेंगे, पर जो लोग ऑयल एंड घी खाने से बचते हैं वो भी इनका लुत्फ़ अच्छे से उठा सकेंगे। इस तरह से हम कम घी में भी इन्हें पका सकते हैं, लेकिन फेस्टिवल में हम मालपुए खा सकते हैं। ये मैंने चीले की तरह इन्हें पकाया है। ये देखिए, ये अच्छे से पक गया है। अब हम इसे सिरप में डाल देंगे। ये वाले मालपुए भी अच्छे बने हैं, ये मीठे चीले हैं एक्चुअली में। अब हम इसमें थोड़ा सा ग्रीस करेंगे ऑयल को एंड फिर से अपने बैटर को फैला देंगे। ये बैटर करछी से डालते ही खुद ब खुद ही फैल जाता है। ये देखिए, ये फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है। तो ये, ये हम इसे ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, बड़ा बनाने से इसकी शेप बिगड़ जाएगी। मैंने दोनों तरह से बनाए हैं और दोनों तरह से ये अच्छे बने हैं। जो ज़्यादा ऑयल में बनाए गए हैं वो अंदर से नरम है। और अब देखिए, हम इन्हें गार्निश करने जा रहे हैं। इसके लिए मैंने सिल्वर वर्क यूज़ किया है। इसे लगाने से फेस्टिव लुक आ गया है रेसिपी में। अब इस पर हम अब हम इस पर जो बचा हुआ हमारा सिरप था उसे इस पर डाल देंगे।
मैंने ये जिसे भी खिलाई टेस्ट करने के लिए, उसने ढेरों तारीफ़ की इनकी। आप भी बनाकर देखें, आप भी अपने रिव्यूज़ बताएं कि आपने कैसे बने हैं आपके। हम कमेंट के आपके वेट करेंगे। अब हम इसे गार्निश कर रहे हैं। ये मैंने खरबूजे के बीज इस पर फैला दिए हैं एंड सौंफ लिए हैं। सौंफ का टेस्ट इनमें बहुत अच्छा आता है। जो malpua है इसमें मीठी मीठी सी स्मेल आती है सौंफ की। इस पर हमने कटे हुए बादाम, ये कुछ नारियल के पीसेस एंड साथ में पिस्ता कटा हुआ, ये इस तरह से डाल देंगे। अब देखिए ये मालपुए में फेस्टिव लुक आ गया है और ये हमारी तीज के लिए बिल्कुल ठीक है। आप भी इन्हें अपने घर पर बनाएं एंड फेस्टिवल्स में अपने घर को खुशियों के रंग से रंग दें। खुद भी खाइए एंड अपनों को भी खिलाइए। एंड अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हम आपके लिए और अच्छी अच्छी रेसिपीज लेकर आएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, see you again.